हाय फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ आलू मटर की बिल्कुल अलग तरह की सब्ज़ी जो आपने कभी नहीं खाई होगी। bina pyaaz tamatar के बनने वाली ये सब्ज़ी बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है।
हाय फ्रेंड्स, मैं गीता वर्मा geetakinnu recipes में एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ।
यहाँ पे सबसे पहले मैं मिक्सी का जार ले रही हूँ। इसके अंदर मैं डालूँगी काफ़ी सारा हरा धनिया और इसकी जो डंडियाँ होती हैं वो भी हमें इस्तेमाल करनी है, उसे नहीं फेंकना है। तो यहाँ पे मैंने डंडी समेत हरा धनिया डाल दिया करीब 100 ग्राम और यहाँ पे मैं 8 से 10 हरी मिर्च ऐड कर रही हूँ क्योंकि इस सब्ज़ी में ज़्यादा मसाले नहीं जाते हैं। और इसमें मैं ऐड कर रही हूँ कम से कम 20-25 लहसुन की कलियाँ, एक इंच अदरक का टुकड़ा जिसे मैंने रफली चॉप कर लिया है। अब मैं इस मिक्सी के जार को बंद कर देती हूँ और इसे हमें पीसना है। थोड़ा सा मैं पानी ऐड करूँगी इसे पीसने के लिए, बहुत ज़्यादा पानी ऐड नहीं करना है। इसे बंद करके मैं इसे पीस लूँगी और इसकी एक चटनी सी तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पे मैंने इसे पीस लिया है, आपको मैं दिखा देती हूँ किस तरह का पेस्ट मैंने तैयार किया। जैसे हम हरी चटनी तैयार करते हैं हरे धनिए की, बिल्कुल वैसा ही तैयार करना है। तो मोटे लम्ब्स वगैरह नहीं होने चाहिए, एकदम बारीक पेस्ट आपको तैयार करना है। अब यहाँ पे मैंने दो बड़े साइज़ के आलू ले लिए थे जिसे मैंने इस तरह से काट लिया है। अब यहाँ पे मैंने गैस पे एक कढ़ाई रखी है जिसमें मैं डालूँगी दो टेबलस्पून तेल। आप कोई सा भी तेल यूज़ कर सकते हैं, मैं यहाँ पे कनोला ऑयल यूज़ कर रही हूँ, आप सरसों का तेल भी यूज़ कर सकते हैं। तेल को अच्छे से तेज़ गर्म होने देंगे और इसके अंदर हम आलू को फ्राई करेंगे। तो तेज़ आंच पे ही आपको आलू को फ्राई करना है और इससे जो सब्ज़ी का टेस्ट होता है वो बहुत ही ज़्यादा लाजवाब आता है। आज मैं बनाने जा रही हूँ nimona. बहुत सारे लोग नहीं जानते होंगे nimona क्या होता है, तो जो यूपी से बिलोंग करते हैं वो लोग जानते होंगे कि nimona क्या होता है, और जो लोग नहीं जानते हैं वो इतना समझ लें कि ये आलू और मटर की सब्ज़ी है बिल्कुल अलग स्टाइल में, जो कि बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है। अगर आपने सर्दी में इसे नहीं खाया तो आपने बहुत कुछ मिस कर दिया। यहाँ पे जब तक आलू फ्राई हो रहे हैं तब तक मैंने ले ली है 250 ग्राम मटर के दाने, और एकदम फ्रेश मटर है ये, जो छिलके वाली सर्दियों में आती है मीठी मीठी मटर, वही आपको यूज़ करनी है। तो इसे हमें ग्राइंड करना है और बिना पानी के ग्राइंड करना है। तो पहले मैं इसे मिक्सी के जार में डाल लेती हूँ। तो जो चटनी का जार था मैं उसी में इस मटर को ऐड कर रही हूँ।
और इसमें हमें एक बूंद भी पानी ऐड नहीं करना है, बिना पानी के इसे पीसना है, दरदरा पीसना है, मोटा मोटा पीसना है, पेस्ट नहीं बनाना इसका। तो यहाँ पे मैंने पीस लिया है, मैं आपको दिखा देती हूँ किस तरह से मैंने पीसा है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने इस तरह से दानेदार पीसा है और कुछ मटर इसमें आपको साबुत भी नज़र आ रही होगी। तो इस तरह से ही आपको पीसना है, कुछ मटर साबुत और कुछ पिसी हुई, एकदम पेस्ट नहीं बनाना है, एक बूंद भी पानी ऐड नहीं किया है मैंने। और यहाँ पे जो आलू हैं वो हमारे एकदम अच्छे से फ्राई हो गए हैं, काफ़ी अच्छा गोल्डन ब्राउन कलर आ गया है। तो इसे मैं निकाल लेती हूँ। तो ये देखिए काफ़ी अच्छे से फ्राई हो चुकी हैं, इसके ऊपर काफ़ी अच्छी लेयर आ जाती है। ये देखिए जब इस तरीके से हम आलू को फ्राई करके डालते हैं तो सब्जी का टेस्ट बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। तो यहाँ पे मैंने आलू निकाल लिए हैं और जो तेल बचा हुआ है इसमें मैं ऐड करूँगी ये मटर जो हमने पीस के रखी है। तो ये सारी मटर मैं इसमें ऐड कर दूँगी। इसे हमें फ्राई करना है। इस तरह से चलाते हुए फ्राई करेंगे और इसमें थोड़ा सा मैं नमक भी ऐड करूँगी जिससे कि ये जल्दी फ्राई हो जाए। थोड़ा सा मैं यहाँ नमक ऐड कर रही हूँ, थोड़ा सा हम बाद में भी ऐड करेंगे इसलिए ज़्यादा ऐड नहीं कर रही हूँ, मैंने थोड़ा सा ही ऐड किया है। और इसे हम पाँच से छः मिनट तक मीडियम फ्लेम पे चलाते हुए भून लेंगे ताकि इसका जो कच्चापन है वो निकल जाए और भूनने से काफ़ी अच्छा टेस्ट आता है सब्जी में। ये देखिए हमारी जो मटर है वो काफ़ी अच्छे से भून चुकी है, एक एक दाना अलग अलग हो गया है बिल्कुल। जब लगे कि ये एक एक दाना अलग हो गया है तो इस तरह से हम ये मटर निकाल लेंगे। अब यहाँ सेम कढ़ाई को मैं फिर से यूज़ करने वाली हूँ और इसमें मैं डालूँगी फिर से तेल। तो यहाँ पे मैं तीन से चार टेबलस्पून तेल का इस्तेमाल कर रही हूँ। तेल को अच्छे से तेज़ गर्म होने देंगे और इसमें अब मैं ऐड कर दूँगी जो हमने हरी चटनी बना के रखी थी हरे धनिए से, वो ऐड कर देंगे। अब इस मसाले को भी हमें भूनना है जब तक कि मसाला जो है वो तेल ना छोड़ने लगे। तो इसे भी हमें मीडियम फ्लेम पे चलाते हुए भूनना है। थोड़ा सा मैं नमक ऐड कर देती हूँ क्योंकि मैंने पहले कम ऐड किया था। अब इस मसाले को हमें चलाते रहना है और भूनते रहना है जब तक कि मसाला अच्छे से तेल ना छोड़ दे और इसका कच्चापन निकल ना जाए। तो यहाँ पे जब मसाला अच्छे से भुन जाएगा, इसका कलर भी चेंज हो जाता है और ये तेल भी छोड़ देता है। साथ ही मैं यहाँ पे गरम मसाला ऐड कर दूँगी वन टीस्पून।
और इस मसाले को मैं थोड़ा सा अच्छे से भून लेती हूँ ताकि इसका जो तेल है वो ये तेल रिलीज़ कर दे। मैं आपको क्लोज़अप में भी दिखा देती हूँ, आप साइड से देख सकते हैं तेल निकलना शुरू हो गया है और मसाले का कलर भी चेंज हो गया है। अब मैं इसमें ऐड करूँगी फ्राई किए हुए आलू और मटर, दोनों को एक साथ ही ऐड कर देंगे। इसे भी मैं थोड़ा सा साथ में मिक्स करके पका लेती हूँ। अब मैं इसमें पानी ऐड करूँगी और हमें थोड़ा ज़्यादा ही पानी ऐड करना है। अगर आप इसे चावल से खाना चाहते हैं तो ग्रेवी पतली रखिएगा और इसे रोटी से खाना चाहते हैं तो ग्रेवी गाढ़ी रखिएगा। पर इसे जो यूपी में खाया जाता है चावल के साथ ही खाया जाता है और चावल के साथ ये बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो यहाँ पे मैंने दो गिलास के करीब पानी इसमें ऐड कर दिया है। इसे मैं मीडियम फ्लेम पे पकने दूँगी। इसे मैं कवर कर देती हूँ। कवर करके इसे हमें तब तक पकाना है जब तक कि इसके ऊपर आपको तेल ना नज़र आने लगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जिस किस तरह से ये काला काला तेल आपको नज़र आ रहा है। इस तरह से जब नज़र आने लगे इसका मतलब आपकी जो सब्ज़ी है वो बहुत अच्छे से पक चुकी है। तो यहाँ पे जो सब्ज़ी है वो रेडी हो चुकी है। आलू हमने ऑलरेडी फ्राई किए हुए थे तो आलू भी गल चुके हैं, मटर भी काफ़ी अच्छे से पक गई है। तो ये हमारी सब्ज़ी रेडी हो गई है। अभी एक चीज़ और बाकी है इसमें करना, तो उसके लिए हमें क्या करना है, सबसे पहले तो मैं गैस बंद कर देती हूँ और इसे मैं साइड में छोड़ देती हूँ। इसके ऊपर लगेगा एक मज़ेदार सा तड़का। तो यहाँ पे जो तड़का लगने वाला है वो देसी घी से लगने वाला है। तो दो टेबल स्पून के करीब मैंने यहाँ पे देसी घी लिया है और इसे मैं थोड़ा सा मेल्ट होने दूँगी। मेल्ट होने के बाद हम इसमें डालेंगे हाफ टी स्पून ज़ीरा। ज़ीरे को हल्का सा फ्राई होने देंगे। साथ ही मैं यहाँ पे डाल दूँगी हाफ टी स्पून के करीब हींग। और हींग और ज़ीरे का तड़का इसमें बहुत ही लाजवाब टेस्ट और खुशबू लेकर आता है। तो गैस मैं बंद कर देती हूँ। जीरा हमारा पक चुका है। अब हम तड़का लगा देते हैं अपने nimona में। तो यहाँ पे मैं ऊपर से लगाने वाली हूँ ये तड़का ज़बरदस्त वाला, इसकी बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है। और इसे मैं थोड़ा सा मिक्स करके इसे ढक देती हूँ ताकि इसकी खुशबू बिल्कुल निकल ना जाए। और उसके बाद इसे हम सर्व करेंगे और आप इसे चावल के साथ खाएं, बहुत ही यमी लगता है। अगर आप यूपी से बिलोंग करते हैं तो आपको पता ही होगा ये कितना ज़्यादा टेस्टी लगता है। अगर आप नहीं जानते हैं, यूपी से बिलोंग नहीं करते हैं, बाहर से हैं, तो ये एक आलू मटर की सब्ज़ी है जिसमें कि कोई प्याज कोई टमाटर नहीं डलता है, बहुत ही स्वादिष्ट लगती है। सर्दियों में इसे हर घर में बनाया जाता है जो भी यूपी से बिलोंग करता है। तो मेरे घर में तो ये हमेशा बनता है। आपको कैसा लगा लिख के ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा।